नमस्कार दोस्तों, वेनम एकेडमी में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक क्या है, डेंसिटी। देखिए, मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं कि लंबी लंबी क्लासेस लेके आप अपने टाइम को वेस्ट मत करिए। जितना कंसेप्ट है उतना 10 से 15 मिनट में पढ़ के समाप्त करिए और आगे बढ़िए, अपना टाइम सेव करिए, नंबर इंक्रीज करिए, मल्टीपल टेस्ट दीजिए, ठीक है ना। चलिए आइए डेंसिटी समझ लेते हैं, घनत्व तो हमारे पास होता क्या है। सबसे पहली बात, डेंसिटी अगर मैं कहूँ तो ये हमारे पास क्या होती है, मास अपॉन वॉल्यूम, ठीक है ना, volume, mass upon volume. Mass को हम हिंदी में क्या बोलते हैं, द्रव्यमान, द्रव्यमान लिख लीजिएगा, द्रव्यमान बटे आयतन, द्रव्यमान बटे आयतन, ये हमारे पास होती है क्या, डेंसिटी, ठीक है। डेंसिटी किसी का द्रव्यमान बटे आयतन, आपको इतने जानने की जरूरत है, ठीक है ना। द्रव्यमान का अगर मैं मात्रक देखूं और डेंसिटी की अगर मैं यूनिट बनाने की कोशिश करूं तो हमारे पास क्या हो जाएगी, द्रव्यमान मास किलोग्राम, और आयतन की हमारे पास क्या होती है, मीटर क्यूब। तो हमारे पास क्या हो जाएगी, kilogram per metre cube, kilogram per metre cube, ठीक है। इतनी बात आपको पता चल गई, इतनी बात आपको पता चल गई। अब डेंसिटी का नेक्स्ट कंसेप्ट देखते हैं। लिखिए कंसेप्ट, लिखिए नेक्स्ट, लिखिए कंसेप्ट। आराम से देखते जाइएगा, 10 से 15 मिनट की क्लास है, बहुत बड़ी क्लास नहीं है, लेकिन हाँ जेन्युइन टॉपिक सिखा के जाऊंगा, ठीक है ना। अब देखो, सबसे पहली बात मैंने क्या लिखा कंसेप्ट में, जो वस्तु, जो वस्तु क्या होगी, तैरती है, जो वस्तु क्या होगी, तैरती है, ठीक है ना। जो वस्तु तैरती है उसका घनत्व, उसका घनत्व क्या होता है, उसका घनत्व कम होता है। सबसे पहली बात मैंने क्या बोली, जो वस्तु तैरती है उसका घनत्व कम होता है। सिर्फ अभी इतना ध्यान है, अभी कोई क्वेश्चन कोई नहीं करेगा, सिर्फ इतना जानेंगे कि जो वस्तु तैरती है उसका घनत्व क्या होता है, कम होता है, डेंसिटी उसकी क्या होती है, कम होती है। देखो, और दूसरी बात मैंने बोली, दूसरा लिखिए, जो डूब जाती है, जो डूब जाती है, जो डूब जाती है उसका घनत्व क्या होता है, उसका घनत्व लिख लीजिए, घनत्व अधिक होता है, ठीक है ना, उसकी डेंसिटी क्या होती है, अधिक होती है, यहाँ डेंसिटी लो होती है। मैंने सिर्फ दो बातें बोली, कंसेप्ट देखिएगा, जो वस्तु तैरती है उसका घनत्व क्या होता है, कम होता है, और जो वस्तु डूब जाती है उसका घनत्व क्या होता है, अधिक होता है। लेकिन उससे पहले एक बात यहाँ पर यह भी समझिएगा कि जब हम डेंसिटी की बात करते हैं, डेंसिटी is equal to हमारे पास क्या होता है, मास अपॉन वॉल्यूम, ठीक है ना। तो आप अच्छी तरह से जानते हैं कि डेंसिटी और वॉल्यूम के बीच में क्या रिलेशन होता है। ये हमारे पास क्या होते हैं, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं, व्युत्क्रमानुपाती। मतलब क्या होता है इसका कि अगर हम वॉल्यूम को इंक्रीज करेंगे, अगर वॉल्यूम को हम ज़्यादा बढ़ाएंगे तो डेंसिटी की वैल्यू क्या होगी, कम होगी। इसको हम लिखते हैं D is one upon V, D is inversely proportional to one upon V, यानी V की वॉल्यूम हम जितना बढ़ाएंगे डेंसिटी क्या होगी, उतनी हमारी कम होती जाएगी। और इसी को अगर मैं कहूँ कि डेंसिटी को हम जितना बढ़ाना चाहेंगे, अगर डेंसिटी हमारी जितनी बढ़ेगी कंपेरेटिवली वॉल्यूम हमारा उतना क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा।
यानी मैं कह सकता हूं कि एक चीज बढ़ेगी तो दूसरी हमारी क्या होगी, घटेगी, ठीक है। इस रिलेशन को अगर आप समझ चुके हैं तो चलिए आइए कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं जो हमारे एग्जाम के फेवरेट टॉपिक बन जाते हैं, ठीक है ना। चलिए आइए एग्जाम्पल समझते हैं। हमारे पास पहला एग्जाम्पल आपको क्वेश्चन के रूप में आएगा। क्वेश्चन के रूप में पहला क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा कि जो हमारा एग होता है, एग, एग यानी अंडा, और पानी में, और पानी में किसका घनत्व, किसका डेंसिटी अधिक है, ठीक है ना, किसकी डेंसिटी अधिक है, ठीक है ना। एग और पानी में किसकी डेंसिटी अधिक है, ये आपसे पहला क्वेश्चन पूछा जाता है। आइए कंसेप्ट समझते हैं। देखिए जैसे हमारे पास ये क्या है, एक बकेट है, ठीक है, या ग्लास है, इसमें क्या भरा हुआ है, नॉर्मल वाटर, एन डब्ल्यू लिख रहा हूँ टाइम बचाने के लिए, नॉर्मल वाटर, सादा पानी भरा हुआ है, ठीक है ना। इसमें जब आप अंडा डालते हैं तो यहाँ पे अंडा क्या होता है, अंडा क्या होता है, डूब जाता है। नॉर्मल पानी में, नॉर्मल पानी में जब अंडा डूब जाता है, ठीक है ना, आप लोगों को ये बात पता है, चेक कर लीजिएगा कि नॉर्मल पानी में क्या होता है, अंडा डूब जाता है। तो मैंने क्या बोला था, जो चीज़ डूब जाती है, अंडा क्या हो गया, अंडा हमारा क्या हो गया, डूबा, यानी अंडे की डेंसिटी क्या हो गई हमारे पास। अगर अंडे की डेंसिटी, अंडा डूबा है, और मैंने अभी इस बात को बताया था कि जो चीज़ें डूब जाती है उनका घनत्व क्या होता है, अधिक होता है। तो पानी और अंडे में से किसका घनत्व अधिक होता है, अंडे का घनत्व अधिक होता है। लेकिन एक बात और देखिएगा, एग्जाम में अगर ये सॉल्ट वाटर यहाँ पे आपको लिख के दे दे, अब ये नॉर्मल पानी नहीं रह गया, ये कौन सा वाटर हो गया है, salt water, salty water, salty water लिख लीजिए, सॉल्टी वाटर, ठीक है ना। अब इसमें नमक का पानी है, लेकिन अब यहाँ पे अंडा क्या होता है हमारा, फ्लोट करने लगता है। अंडा अब क्या होने लगता है, फ्लोट करने लगता है। अब देखिए मैंने क्या बोला था, अब यहाँ पे जो चीज़ें तैरेंगी उनका घनत्व क्या होता है, कम होता है। अब यहाँ पे अंडे की डेंसिटी क्या हो गई, कम हो गई, किसके कंपैरिजन में। हमेशा मैंने वहाँ पे ये बात आप लोगों को यहाँ पे नहीं बताई थी, यहाँ पे इस बात को नहीं बताया था कि यहाँ पे कंपैरिजन में हम इस बात को करते हैं, लेकिन अब यहाँ पे समझ लीजिए, यहाँ पे समझ लीजिए कि हमारे पास जब नॉर्मल वाटर होता है तो अंडे की डेंसिटी क्या होती है हमारे पास, अधिक होती है। क्यों? क्योंकि अंडा डूब जाता है, तो नॉर्मल पानी और अंडे में किसकी डेंसिटी अधिक होगी हमारे पास, अंडे की। लेकिन वही अंडा जब सॉल्ट वाटर में जाता है, सॉल्टी वाटर में जाता है, तो वो क्या होता है हमारे पास, फ्लोट करने लगता है, यानी तैरने लगता है। ये देखिए ये अंडा हमारे पास क्या हो रहा है, तैर रहा है। तो हम क्या कह देंगे, जो वस्तुएं तैरती हैं उनका घनत्व तो क्या होता है, कम होता है। तो सॉल्टी वाटर और हमारे पास अंडे में किसका घनत्व कम है, तो इस बार हमारे पास अंडे का घनत्व कम है, ठीक है। चलिए दूसरा क्वेश्चन पूछा क्या जाता है, मैं रुक जाइए, मैं पेज बढ़ा लेता हूँ, पेज थोड़ा सा इंक्रीज कर लेता हूँ, दो मिनट।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं हमारे पास क्या है। दूसरा क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, लिखिए क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन, आइस जो होती है, ठीक है ना, वाटर में तैरती है, आइस जो होती है आप लोगों ने देखा होगा। तो ये देखिए मैंने इस बार क्या लिया, एक ये दो कंटेनर ले लिया, ठीक है ना। एक में क्या है, जल है, और दूसरे में क्या है, शराब है। दूसरे में क्या है, शराब है, शराब, हाँ वही पीने वाली शराब, ठीक है ना, शराब, ठीक। चलिए तो इसमें मैंने क्या बोला कि आइस जो है वाटर में तैरने लगती है, ठीक है ना। आपसे क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा कि आइस जो होती है वो क्या होती है, वाटर में तैरती है। तो बताइए किसका घनत्व अधिक होता है और किसका घनत्व कम होता है। मैंने क्या बोला, अगर आइस यहाँ पे तैर रही है, आइस क्या है, तैरती है, तैरती है, हमने क्या लिया है, आइस, बर्फ, हमने क्या लिया है, बर्फ लिया है। तो आइस यहाँ पे क्या है हमारे पास दोस्तों, थोड़ा राइटिंग गंदी गंदी है, समझ लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, चलिए ठीक है, कोई बात नहीं। तो आइस जो होती है हमारी यहाँ पे क्या होती है, तैरती है। तो मैंने क्या बोला, जो वस्तुएं तैरती हैं उनका घनत्व तो क्या होता है, कम होता है। तो जल, जल और आइस, आइस में किसका, किसकी डेंसिटी अधिक होगी और किसकी डेंसिटी कम होगी। तो जल की डेंसिटी हमारे पास क्या हो जाएगी, अधिक हो जाएगी। क्यों? क्योंकि आइस हमारी इसमें क्या हो रही है, आइस की डेंसिटी यहाँ पे कम है। क्यों? आइस हमारी यहाँ पे तैर रही है, ठीक है ना। चलिए शराब में देखते हैं। जब आप शराब की बात करेंगे, शराब की बात करेंगे तो ध्यान से देखिएगा कि यहाँ पे जो हमारी बर्फ़ होती है वो डूब जाती है। बर्फ़ का टुकड़ा अगर आप शराब में डालेंगे तो बर्फ़ का टुकड़ा डूब जाएगा। अगर बर्फ़ का टुकड़ा डूब गया, यहाँ पे क्या हुआ, बर्फ़, यहाँ पे जो बर्फ़ है वो डूबा, डूबा, तो इसकी डेंसिटी मतलब क्या हो गई, इसकी डेंसिटी, इसकी डेंसिटी क्या हो गई, अधिक हो गई। हमने क्या बोला था, जब भी कभी कोई चीज़ डूब जाती है तो उसकी डेंसिटी क्या हो जाती, अधिक हो जाती है, और शराब की डेंसिटी क्या हो गई हमारे पास, कम हो गई। बस इतना क्लियर रखना है आपको कि जो चीज़ें फ्लोट करती हैं, जो चीज़ें फ्लोट करती हैं उनकी डेंसिटी क्या होती है, उनकी डेंसिटी कम होती है, उनका घनत्व कम होता है। और जो चीज़ें डूब जाती हैं उनकी डेंसिटी क्या हो जाती है, अधिक हो जाती है। तो शराब जो है बर्फ़ में क्यों डूब जाती है, क्योंकि बर्फ़ की डेंसिटी क्या होती है, अधिक होती है, और शराब की डेंसिटी हमारे पास क्या हो जाती है, कम हो जाती है। लेकिन पानी में तैरती है बर्फ़, क्यों? क्योंकि बर्फ़ की डेंसिटी यहाँ पे क्या होती है, यहाँ पे बर्फ़ की डेंसिटी कम होती है और पानी की डेंसिटी हमारे क्या हो जाती है, अधिक हो जाती है, ठीक है ना। चलिए आइए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास क्या बनता है। क्वेश्चन मैं आपको सिर्फ क्वेश्चन के थ्रू कॉन्सेप्ट समझा रहा हूँ। देखिए अब हमारे पास क्या है, गोल्ड रिंग, गोल्ड रिंग, ठीक है ना। गोल्ड रिंग को मैंने यहाँ पे क्या लिया, नॉर्मल वाटर लिया, ठीक है ना। ये लीजिए वाटर है यहाँ पे, W A T E R water. और यहाँ पे मैंने क्या लिया, यहाँ पे अब यहाँ वाटर नहीं है, यहाँ पे क्या है, पारा भरा हुआ है, पारा, ठीक है ना, पारा एच जी, ठीक है ना, पारा। अब देखिए जैसे ही मैंने ये गोल्ड रिंग ली तो गोल्ड रिंग क्या होती है, वाटर में, गोल्ड रिंग वाटर में, वाटर में क्या होता हो जाती है, डूब जाती है, डूब जाती है। अब बताओ, अब आप लोग कमेंट सेक्शन में बताओगे कि यहाँ पे डेंसिटी किसकी अधिक है, डी जी की डेंसिटी अधिक है कि डी डब्लू की, ठीक है ना। डीजी हमारे पास क्या है, डीजी हमारे पास देख लीजिए, डीजी डेंसिटी ऑफ गोल्ड और डेंसिटी ऑफ वाटर, आपको इसमें बताना है क्या इसमें से किसकी डेंसिटी अधिक होगी, ठीक है। उसी तरह से, उसी तरह से मैं आपको बताऊं कि जो हमारे पास पारा होता है उसमें जो हमारे पास ये गोल्ड रिंग होती है, ये यहाँ पे क्या होती है, तैरती है। गोल्ड रिंग यहाँ पे क्या होती है, तैरती है। तो आपको यहाँ पर भी बताना है कि यहाँ पे डेंसिटी ऑफ गोल्ड रिंग अधिक है कि डेंसिटी ऑफ पारा, एच जी लिख दो, पारा एच जी, ठीक है ना, पारा किसकी डेंसिटी ऑफ पारा लिख देते हैं कि किसकी अधिक है, डेंसिटी ऑफ पारा, ठीक है ना। आप लोगों को ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करके बताना है अगर आप इस लेक्चर को सीरियसली देख रहे हो तो। देखो मैं टाइम वेस्ट बिल्कुल भी नहीं कर रहा हूँ आप लोगों का, एकदम टू the point बात कर रहा हूँ, ठीक है ना। चलिए आइए, चलिए अब आगे देख लेते हैं, अब आगे देख लेते हैं कि हमारे पास और इम्पोर्टेंट क्या पॉइंट है, बस उसको लिख के क्लास को यहीं पे क्या कर देते हैं, ख़त्म कर देते हैं, ठीक है ना। जल हमारा क्या होता है, पानी, पानी जीरो डिग्री पर। अब पानी के बारे में कुछ फैक्ट लिख लीजिए, वाटर, वाटर के बारे में कुछ फैक्ट लिख लीजिए, फैक्ट, ठीक है ना, फैक्ट लिख लीजिए। चलिए पहला क्या है हमारे पास, वाटर जो होता है जीरो डिग्री पर क्या होता है, जमता है। हमने क्या लिखा, वाटर, वाटर जल, जल जीरो डिग्री पर, जीरो डिग्री पर क्या होता है, जमता है। पानी जो होता है हमारा जीरो डिग्री पर क्या होता है, जमता है। इसका मतलब, इसका मतलब हमारे पास क्या होता है, density is equal to mass upon volume, ठीक है ना, density is equal to mass upon volume, ठीक है ना। अब देखो एक बात हमेशा याद रखना, अगर मैं द्रव की बात करूँ ना, द्रव की, इस कंसेप्ट को थोड़ा सा रोकते हैं, मैं द्रव की बात करता हूँ, द्रव की, लिक्विड की, लिक्विड की। जब भी कभी मैं लिक्विड की बात करूंगा ना तो मेरी बात ध्यान से सुनना। द्रव जमने पर क्या होता है, संकुचित होता है। द्रव जो होता है वो जमने पर, जमने पर क्या होता है, संकुचित होता है, संकुचित यानी सिकुड़ता है, सिकुड़ता है, ठीक है ना। द्रव जमने पर क्या होता है, संकुचित होता है। लेकिन अगर मैं जल की बात करूं, अगर मैं जल की बात करूं आप लोगों से, जल, लेकिन इसमें अपवाद क्या है, जल। जल जमने पर क्या होता है, लेकिन जो होता है जल, ये भी तो एक लिक्विड है, लेकिन ये जल क्या होता है, जमने पर, जमने पर फैलता है। जल जमने पर क्या होता है, फैलता है। मैंने क्या कहा कि जो हमारा द्रव होता है वो जमने पर संकुचित होता है, नॉर्मली यही देखा जाता है। लेकिन यहाँ पे एक कंसेप्ट है कि जो हमारा जल होता है वो जमने पर क्या होता है, फैलता है। ये तो उल्टा काम कर रहा है, और फैलने का इन the sense वो अपना क्या बढ़ा रहा है, वॉल्यूम को इंक्रीज कर रहा है। यानी जल जीरो डिग्री पर जब जम रहा है, यहाँ पे देखिए जल हमारा क्या हो रहा है, जीरो डिग्री पे जम रहा है, तो जीरो डिग्री पे जल जमने पे ये क्या हो रहा है, फैल रहा होगा। और फैलने का मतलब लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई बढ़ना, और लंबाई, लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट, इन सब का बढ़ना यानी वॉल्यूम का बढ़ना। और अगर वॉल्यूम हमारा बढ़ रहा है तो डेंसिटी हमारी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो आप लोगों से क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि वाटर का घनत्व, वाटर का घनत्व क्या होता है जीरो डिग्री सेल्सियस पे? वाटर का घनत्व कम होता है या वॉल्यूम अधिक होता है? आप लोगों से कैसा भी क्वेश्चन बना के पूछा जा सकता है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या बन सकता है वो भी देख लेते हैं। यहाँ पे देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये वाटर के बारे में पूरे फैक्ट है। चार डिग्री पर जल का घनत्व मैक्सिमम होता है। ये क्या लिखा है, चार डिग्री पर, चार डिग्री पर क्या होता है, जल का, जल का घनत्व, जल का घनत्व डेंसिटी मैक्सिमम होता है, ठीक है ना। अब देखिए हमने क्या पढ़ा, density is equal to mass upon volume, ठीक है ना, मास अपॉन वॉल्यूम। अब चार डिग्री सेल्सियस, चार डिग्री पर हमारे पास क्या होगा, जल का घनत्व क्या है, देखो मैक्सिमम है, चार डिग्री पर हमारे पास जल का घनत्व मैक्सिमम है, तो density is equal to mass upon volume. अब देखो जल का घनत्व मैक्सिमम, डेंसिटी मैक्सिमम है हमारे पास, ठीक है ना। डेंसिटी अगर हमारे पास मैक्सिमम है तो हम क्या करेंगे, चलिए मैंने क्या बोला कि जल का घनत्व तो हमारे पास क्या होता है, चार डिग्री पे मैक्सिमम होता है। मतलब इस बात को समझिएगा कि अगर आपसे वो डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछता है कि चार डिग्री सेल्सियस पे जल का घनत्व मैक्सिमम होता है, तो आपसे ये भी पूछ सकता है कि चार डिग्री सेल्सियस पे हमारे पास जल का, जल का वॉल्यूम कितना हो जाएगा। तो देखिए अगर ये हमारे पास मैक्सिमम है, जल की डेंसिटी हमारे पास मैक्सिमम है, तो वॉल्यूम हमारे पास क्या होना पड़ेगा, मिनिमम। यानी यहाँ पे हमारे पास वॉल्यूम हमारे पास क्या हो जाएगा, मिनिमम, जल का वॉल्यूम मिनिमम हो जाएगा। इस बात को आप कहीं पे भी लिख लीजिए, इस बात को आप कहीं पे भी नोट कर लीजिए। मैं आपको पंद्रह मिनट में क्लास खत्म करके डेंसिटी की दे दूंगा, ठीक है ना। चलिए आइए नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। नेक्स्ट टॉपिक क्या देखते हैं, छोटा सा एक कॉन्सेप्ट है, देख लीजिए। Hydrometer, hydro, H Y D R O M E T E R, hydrometer. Hydrometer, इससे हम क्या करते हैं, जल की डेंसिटी नापते हैं। क्या, जल का घनत्व, जल का घनत्व नापते हैं, ठीक है ना, जल का घनत्व नापते हैं। चलिए ये हो गया। एक बहुत ही फेमस क्वेश्चन एसएससी के लेवल पे बनता है, शायद यहाँ पर भी पूछा जा सकता है आप लोगों से। बर्फ जमने पर देखिए हमने क्या करा, हमने क्या करा, अब ये कंसेप्ट देखिए, कंसेप्ट देखिए, ठीक है ना। ये हमने क्या लिया, यहाँ पे एक टब लिया या बाल्टी ले ली, इस पे हमने क्या भर दिया, पानी भर दिया, ठीक है ना। देखिएगा आराम से, आपका टाइम वेस्ट बिल्कुल भी मैं यहाँ करने नहीं आया हूँ। अब देखिए यहाँ पे मैंने किसी एक दूसरे कलर से मैंने क्या बना दी, बर्फ बना दी, बर्फ। और बर्फ आप लोगों ने अभी देखा पानी पे क्या होती है, तैरती है। और जो चीज़ें तैरती हैं उनका घनत्व तो क्या होता है, जो चीज़ें तैरती हैं उनका घनत्व तो कम होता है, ठीक है ना। तो आपसे क्वेश्चन में ये पूछा जाएगा कि ये देखिए ये पार्ट जिसे मैं रेड कर रहा हूँ, ये पार्ट तैर रहा है ऊपर, ठीक है ना, मतलब पानी से ऊपर उठा हुआ है। और मैं एक और कलर ले लेता हूँ, एक और कलर ये लीजिए, एक और कलर में ले लेता हूँ, ये ये जो नीले कलर से मैं कर रहा हूँ ये पार्ट हमारा क्या हुआ है, डूबा हुआ है, डूबा हुआ है। तो आप लोगों से क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि बर्फ़ का, बर्फ़ अगर पानी में तैरती है तो उसका कितना भाग ऊपर दिखता है और कितना भाग नीचे दिखता है। तो मैं आप लोगों से बता दूं कि जब बर्फ़ हमारी पानी में तैरती है तो जो उसका एक बटे दसवां भाग है, इसलिए मैं रेड से लिख रहा हूँ, एक बटे दसवां भाग आप लोग अपनी कॉपी में लिख लीजिएगा कि एक बटे दसवां भाग जो है बर्फ़ का क्या होता है, तैरता है, और जो बचा हुआ नीले से है, फिर से मैं नीले से लिख देता हूँ, और जो हमारे पास नौ बटे दसवां भाग है, नौ बटे दसवां भाग है, वो क्या रहता है, डूबा हुआ रहता है। क्या, डूबा हुआ रहता है। और एक बटे दसवां भाग हमारे पास क्या, तैरता है, तैरता है। ये हो गया आपका डेंसिटी का पूरा कंसेप्ट, ठीक है ना। अब आप लोग डेंसिटी अगर समझ चुके हो तो बस आपको काम इतना करना है कि कहीं से भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मिले, एमसीक्यू मिले, आप लोग उसको ज़रूर सॉल्व करो और इस कंसेप्ट में बिठाने की कोशिश करो। डीप डाउन कॉन्सेप्ट में जाओ, क्योंकि कंसेप्ट से चीज़ें क्या हो जाती हैं, ईजी हो जाती है। एक बार मैं आपको पूरा दिखाई देता हूँ, पूरा एक बार दिखाई देता हूँ। बस आप लोगों को क्या करना है, अच्छे से रिवाइज करना है, ठीक है, अच्छे से रिवाइज करना है। और जो मैंने यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है, यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है गोल्ड रिंग वाला, इसको आप लोग ज़रूर बताएंगे। गोल्ड रिंग वाला कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे और ये भी बताएंगे कैसी लगी आपको क्लास। तो थोड़ा सा लाइक कर देना अगर आप लोगों को क्लास अच्छी लग रही है तो कमेंट भी कर देना एक अच्छा सा, ताकि आप लोगों के लिए नए नए कंसेप्ट मैं लाता रहूँ। धन्यवाद। और बढ़िया तरीके से साइंस को भी समाप्त करेंगे।